नमस्ते, मैं प्राची गुप्ता संगीत की अपनी कक्षा में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे थाट के बारे में। थाट यानी ठाठ या मेल। क्रम के अनुसार सात स्वरों के समूह को थाट कहते हैं। यानी जब क्रम से बारह में से सात स्वर कोई एक साथ प्रयोग किए जाते हैं तो उस पूरे ग्रुप को, उस पूरे समूह को हम थाट कहते हैं। सात शुद्ध स्वर होते हैं और पाँच विकृत यानी टोटल कुल मिलाकर बारह स्वर होते हैं। उनमें से ही कोई सात स्वर एक थाट में प्रयोग किए जाते हैं। थाट को ठाट या मेल भी कहा जाता है। अभिनव राग मंजरी के अनुसार थाट उस स्वर समूह को कहते हैं जिससे राग उत्पन्न होते हैं। हम जानते हैं कि नाद जो है उससे स्वर उत्पन्न होते हैं, स्वरों से सप्तक बनता है, सप्तक से थाट तैयार होते हैं। आजकल जो थाट प्रणाली उत्तर भारतीय संगीत पद्धति में मान्य है यानी मानी जाती है, उसी को दक्षिणी संगीत पद्धति में मेल के नाम से बुलाया जाता है। अब बात करते हैं थाट के लक्षणों की। थाट के कुछ लक्षण हैं, जैसे थाट में क्रम के अनुसार सात स्वरों का होना ज़रूरी है, अनिवार्य है। क्रम होना बहुत ज़रूरी है, हम बीच में स्वरों को जंप नहीं कर सकते। थाट में आरोह और अवरोह के स्वर समान होते हैं यानी एक जैसे होते हैं, इसीलिए थाट में अवरोह का होना ज़रूरी नहीं है। थाट में रंजकता का होना ज़रूरी नहीं है। रंजकता यानी मनोरंजक होना, थाट का एंटरटेनिंग होना ज़रूरी नहीं है। थाट का गायन नहीं होता है या वादन नहीं होता है, इसीलिए उसमें वादी संवादी भी नहीं होते हैं। यही कारण है जो पिछली कुछ चीज़ें हमने आपको बताई कि ये होना ज़रूरी नहीं है, उसका कारण यही है कि जब हम थाट को गाते ही नहीं हैं तो उसमें वादी संवादी स्वर हो या ना हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। इसी तरह वो मनोरंजक हो सुनने में या नहीं, ये भी ज़रूरी नहीं है। और उसमें आरोह है ये काफ़ी है, क्योंकि सात स्वरों का होने से ही थाट बनता है। अवरोह नहीं हो तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमें थाट को गाना या इंस्ट्रूमेंट पे बजाना नहीं है।
थाट में एक ही स्वर के तीव्र और कोमल रूप दोनों ही एक साथ आ सकते हैं, यानी कि शुद्ध रे और कोमल रे एक के बाद एक किसी थाट में रखे जा सकते हैं, चाहे वो मध्यम हो तो शुद्ध मध्यम और तीव्र मध्यम, या फिर निषाद, शुद्ध निषाद और तीव्र निषाद, एक के बाद एक एक साथ किसी भी राग थाट में रखे जा सकते हैं।